Hello everyone, welcome to maths classes by KV teacher. बच्चों, आज इस वीडियो में हम एट क्लास Maths के फर्स्ट चैप्टर की फर्स्ट एक्सरसाइज स्टार्ट करने वाले हैं। चैप्टर का नाम है rational numbers. Rational number कौन से होते हैं? Any number which can be expressed in the form of P by Q. किसी भी नंबर को जब आप फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख सकते हैं, पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं, चाहे वो कोई डेसिमल का नंबर है 2.1, इसको आप 21/10 लिख सकते हैं। कोई होल नंबर है, मान लीजिए 5, 5 को आप 5/1 लिख सकते हैं, 0, 0 को 0/1 लिख सकते हैं। नेगेटिव नंबर है, चाहे डेसिमल का नंबर है, फ्रैक्शनल नंबर है। कहने का मतलब है आपने आज तक जितने भी नंबर पढ़े हैं एट्थ क्लास के फर्स्ट चैप्टर तक, वो सभी rational numbers हैं। इरेशनल नंबर रूट वाले होते हैं, जो कि आप square and square root chapter है आपका एट्थ क्लास में, वहां से शुरू करेंगे इरेशनल नंबर को पढ़ना। तो अभी तक सारे नंबर आपके Rational नंबर थे, और Rational नंबर के की कुछ प्रॉपर्टीज भी होती है जो आपने सिक्स्थ और सेवेंथ क्लास में पढ़ी है। फॉर एग्जाम्पल, आप जानते हैं कि टू मल्टीप्लाइड बाय थ्री और थ्री मल्टीप्लाइड बाय टू दोनों के सेम आंसर होते हैं। मतलब ऑर्डर चेंज करने से मल्टीप्लीकेशन के आंसर पर कोई फर्क नहीं पड़ता। और इस प्रॉपर्टी को हम क्या बोलते हैं? इसे हम कहते हैं commutative law, commutativity. Commutative law आपने पढ़ा है, एसोसिएटिव होता है, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ होता है, मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी, एडिटिव इनवर्स, ये सभी आप प्रीवियस क्लास में पढ़ चुके हैं, जो कि एक्चुअली 1.1 में सभी कॉन्सेप्ट यूज हो रहे हैं। तो एक बार हम ये सभी चीजें क्विकली रिवाइज कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले तो प्रॉपर्टीज के नाम आपको पता होने चाहिए। कम्यूटेटिविटी या फिर कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी भी इसको बोलते हैं, क्योंकि कई बार जनरल क्वेश्चन आ जाते हैं, आपको कहेंगे minus two by six into three by five equal होता है three by five into minus two by six के। तो ये किस प्रॉपर्टी से हुआ है? ये इस प्रॉपर्टी का नाम है कम्यूटेटिविटी। कम्यूटेटिविटी दो ऑपरेशन पर अप्लाई होती है, एडिशन पर और मल्टीप्लिकेशन पर। आप दो नंबर्स को किसी भी ऑर्डर में ऐड करिए, टू प्लस थ्री करिए या फिर थ्री प्लस टू करिए, answer will be same. Subtraction में ऐसा, एडिशन एंड मल्टीप्लिकेशन पर अप्लाई होती है, सॉरी, सब्ट्रैक्शन में ऐसा नहीं होता। आप ये नहीं कह सकते कि टू माइनस थ्री करिए या फिर थ्री माइनस टू करिए, तब आंसर सेम नहीं आएगा। ना ही डिवीजन में ऐसा होता है, सिक्स डिवाइडेड बाई थ्री और थ्री डिवाइडेड बाई सिक्स सेम तो नहीं होता ना। तो एडिशन और मल्टीप्लिकेशन की ये जो प्रॉपर्टी है कि जहां पर आप ऑर्डर अगर चेंज कर दें नंबर्स का तो भी आंसर सेम आता है, इसे हम बोलते हैं कम्यूटेटिव लॉ, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी या फिर commutativity. Okay, next second property है हमारी एसोसिएटिविटी या फिर एसोसिएटिव प्रॉपर्टी या फिर एसोसिएटिव लॉ।
ये क्या कहती है, जब आप तीन नंबर्स को मल्टीप्लाई कर रहे हैं या फिर ऐड कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल आपको ऐड करना है two plus three plus five को, आप पहले टू प्लस थ्री को ऐड करिए, बाद में फाइव को ऐड कर दीजिए, two plus three five, five plus five ten. या फिर आप two plus three plus five, इसमें थ्री प्लस फाइव को पहले ऐड करिए एट और फिर उसमें टू ऐड कर दीजिए टेन। उससे फर्क नहीं पड़ता है कि ग्रुपिंग आप किस तरीके से कर रहे हैं। ऐसे मल्टीप्लिकेशन में भी होता है, आपको कई बार क्वेश्चन आ जाता है two by five into three by six into nine by minus nine by eleven, कुछ भी, ये equals to two by five into three by six into minus nine by eleven. Bracket का क्या मतलब है? मतलब पहले आपको ये सॉल्व करना है, बोर्ड मास में ऑब्वियसली आप जानते हैं पहले ब्रैकेट सॉल्व होता है। तो वो कहेंगे कि इन दोनों का आंसर सेम है, ये किस प्रॉपर्टी से है? तो इस प्रॉपर्टी का नाम है एसोसिएटिव लॉ, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी या फिर एसोसिएटिविटी। ओके, थर्ड, तीसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट है और काफ़ी यूज होती है वो है हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ या फिर distributivity. Distributive law, distributivity, distributive property. इसमें क्या है, इसमें दो चीज़ें होती है। सबसे पहले तो अगर बाहर कोई नंबर है, फॉर एग्जांपल फाइव, उसके बाद ब्रैकेट लगा हुआ है, मतलब मल्टीप्लाई हो रहा है फाइव, और ब्रैकेट के अंदर दो नंबर है जो ऐड हो रहे हैं टू प्लस थ्री। जब आप ब्रैकेट ओपन करेंगे तो पहले आप फाइव इंटू टू करेंगे प्लस फाइव इंटू थ्री, मतलब ये जो फाइव है ये दोनों से मल्टीप्लाई होता है। एक तो ये डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ये बोलती है, एक इसका ऑपोजिट भी ये कहती है कि अगर कहीं ऐसा है five into two plus five into three, दो नंबर्स ऐसे मल्टीप्लाई हो रहे हैं, बीच में एडिशन का साइन है, तो इन दोनों मल्टीप्लीकेशन वाले नंबर में जो कॉमन है, जो दोनों के पास है, उसको आप बाहर ले सकते हैं। फाइव कॉमन है क्योंकि यहाँ पर भी फाइव है और यहाँ पर भी फाइव है, तो फाइव आप बाहर ले लेंगे, ब्रैकेट लगाएंगे, फाइव के अलावा जो बचा वो लिख देंगे। फाइव बाहर चला गया, यहाँ पर टू बचा, बीच में प्लस का साइन है, फाइव चला गया, मल्टीप्लीकेशन भी चला गया इसके साथ थ्री, वही आ गया दोबारा five into two plus three. ये दोनों चीज़ें डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी बोलती है। इसके क्वेश्चन एट्थ क्लास में ऐसे आएंगे, आपको कोई भी फ्रैक्शन में नंबर दिया रहेगा, eleven by six into minus three by two plus eleven by six into minus nine by two, आपको कहेंगे इसे सॉल्व करिए यूजिंग प्रॉपर्टी। तो इसमें आप देख रहे हैं दोनों में इलेवन बाई सिक्स कॉमन है, आप कॉमन लेंगे, ब्रैकेट में जो बचेगा वो लिखेंगे माइनस नाइन बाई टू, उसके बाद इनको सॉल्व करेंगे ब्रैकेट्स को, two minus nine minus three is minus nine ten eleven twelve, eleven by six ये कैंसिल होगा, minus six, eleven by six into minus six cancel, minus one बचा, minus one into eleven minus eleven, ये आपका आंसर है।
क्लियर है? तो ये थर्ड प्रॉपर्टी है हमारी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। ओके, तो ये तीन प्रॉपर्टीज आपको पता होनी चाहिए। First is commutativity, commutative property जहाँ पर ऑर्डर चेंज होता है एडिशन में और मल्टीप्लिकेशन में, आगे पीछे हो जाते हैं नंबर। सेकेंड है एसोसिएटिविटी, जहाँ पर ग्रुपिंग आप कैसे भी कर लीजिए तो भी आंसर सेम आता है। थर्ड है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, जिसमें अगर नंबर बाहर है, ब्रैकेट में दो नंबर ऐड हो रहे हैं तो ये दोनों से मल्टीप्लाई होता है, और अगर बाई चांस एक नंबर दो नंबर से मल्टीप्लाई हो रहा है, बीच में प्लस या माइनस है, तो फिर वो कॉमन बाहर आ जाता है। ओके, अब हम आते हैं multiplicative identity and additive inverse पर। सबसे पहला है हमारा एडिटिव इनवर्स। किसी भी नंबर का जब आपको एडिटिव इनवर्स निकालना हो, सिर्फ उसके आगे का साइन चेंज कर दीजिए। फॉर एग्जाम्पल टू का एडिटिव इनवर्स क्या होगा? टू का एडिटिव इनवर्स होगा माइनस टू। माइनस टू का क्या होगा? माइनस टू का एडिटिव इनवर्स होगा two. Okay, eleven by nine का क्या होगा? माइनस इलेवन बाई नाइन। और माइनस थ्री बाई फाइव का क्या होगा? Three by five. ओके, ये होते हैं हमारे एडिटिव इनवर्स। अब आते हैं मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स या फिर मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, या फिर इसे एक नाम से और जाना जाता है रेसिप्रोकल। आपको क्वेश्चन अगर आएगा, एक नंबर दिया होगा, इसका रेसिप्रोकल लिखिए या फिर मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स लिखिए, एक ही बात है। इसमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर इंटरचेंज हो जाते हैं। अगर मैं आपसे कहूँ सेवन बाई टू, इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा या फिर इसका रेसिप्रोकल क्या होगा? इसका रेसिप्रोकल होगा two by seven. Okay, three by nine का नाइन बाई थ्री। अब हम बात करते हैं नेगेटिव नंबर। अगर मैं आपसे कहूँ माइनस फाइव बाई सिक्स का रेसिप्रोकल क्या होगा, तो आप इसमें क्या करते हैं, सिक्स ऊपर ले जाते हैं, माइनस फाइव नीचे, ये सही है। लेकिन एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिए, जब आप फ्रैक्शन में नंबर लिखते हैं, नेगेटिव नंबर को डिनोमिनेटर में लिखना अवॉइड करिए। आगे की क्लासेस में आपको प्रॉब्लम होगी नहीं तो ये रैशनलाइजेशन में जाएगा नाइन्थ क्लास में जब हम बात करेंगे इसकी। तो अभी से आप ये प्रैक्टिस बना लीजिए, जब भी नेगेटिव नीचे हो आप उसको नीचे नहीं लिखेंगे, ऊपर ही लिख देंगे। कभी आपको अगर दिया भी जाए, आपका answer two by minus three आ जाए तो उसको माइनस टू बाई थ्री कर दीजिए, कुछ नहीं करना है, बस माइनस आप ऊपर ले जा सकते हैं ईजिली, इतना आप समझ लीजिए। ओके, तो नेगेटिव के नंबर का कभी आपसे इन्वर्स या मल्टीप्लिकेटिव इन्वर्स रेसिप्रोकल पूछा जाए तो आपको माइनस साइन ऊपर ही रखना है, नीचे नहीं लेके आना, नंबर्स को इंटरचेंज कर दीजिए। अब हम बात करते हैं किसी सिंगल नंबर की जिसमें फ्रैक्शन है ही नहीं, नंबर है सिर्फ। फॉर एग्जाम्पल फाइव, फाइव का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स या फिर रेसिप्रोकल क्या होगा? इसका रेसिप्रोकल होगा वन बाई फाइव। क्यों? क्योंकि इसके डिनोमिनेटर में कुछ नहीं है, जब कुछ नहीं होता तो हम लोग वन अज्यूम करते हैं। सिमिलरली अगर आपसे पूछा जाए माइनस नाइन, इसका एडिटिव इनवर्स क्या होगा? अब आप कहेंगे वन बाई माइनस नाइन, लेकिन मैंने कहा था माइनस ऊपर ही रहने दीजिए, तो आप माइनस वन बाई नाइन लिखेंगे। क्लियर है? होपफुली ये सभी कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गए होंगे। एक तो आपको प्रॉपर्टीज पता होनी चाहिए और एक मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स या फिर रेसिप्रोकल एंड एडिटिव इनवर्स। चलिए इसी के साथ एक्सरसाइज पर मूव करते हैं, बाकी जो क्वेश्चंस होंगे आपको साथ ही साथ बता दिए जाएंगे। एक्सरसाइज 1.1 पहला क्वेश्चन है हमारा, using appropriate properties find. Appropriate property use करिए और इसका आंसर बताइए। क्वेश्चन है आपका minus two by three into three by five, ये दो नंबर मल्टीप्लाई हो रहे हैं, plus five by two minus three by five and one by six. करने को तो हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर सकते हैं, इन्हें मल्टीप्लाई करके एलसीएम लेके सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन में कहा है कि प्रॉपर्टी यूज करिए। तो प्रॉपर्टीज तीन है हमारे पास, कुछ तो आपको ज़रूर यूज करनी पड़ेगी। ये देखिए यहाँ पर आप ऐसे दो नंबर्स ढूंढिए जिनमें दो नंबर मल्टीप्लाई हो रहे हो और कुछ कॉमन हो। For example two by three, three by five, ये एक नंबर है क्योंकि मल्टीप्लाई होके एक हो जाएगा। फाइव बाई टू के साथ कुछ मल्टीप्लाई नहीं हो रहा, एक नंबर ये है और थर्ड नंबर ये है। क्या इन तीनों में से कोई दो नंबर में कुछ कॉमन है? बिल्कुल, ये देखिए यहाँ पर भी थ्री बाई फाइव है, यहाँ पर भी थ्री बाई फाइव है, यानी कि इन दोनों को साथ लेके आइए और फिर हम इनमें से कॉमन लेके डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगाएंगे। कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को आप? पहले क्वेश्चन लिख लेते हैं, minus two by three into three by five plus five by two minus three by five into one by six. Okay, सबसे पहले फर्स्ट और लास्ट नंबर में हमें कॉमन दिख रहा है, इन दो में और इन दो में थ्री बाई फाइव कॉमन है। तो एक काम करते हैं, इसको आगे ले आते हैं, फाइव बाई टू को पीछे ले जाते हैं, दोनों साथ में होंगे तभी आप इजीली इनसे कॉमन ले पाएंगे। ऐसा हम किस प्रॉपर्टी से कर सकते हैं कि एक नंबर को आगे एक नंबर को पीछे ले जा सकते हैं, इसको हम रीग्रुपिंग बोलते हैं। तो आप लिखेंगे बाय रीग्रुपिंग, मतलब हम ग्रुप अलग बना रहे हैं इनका। Minus two by three as it is रहेगा, three by five as it is. ये जो था minus three by five into one by six, ये आगे आ गया तो इसको इसके पीछे लिख दीजिए three by five into one by six और प्लस फाइव बाई टू लास्ट में। ओके, अब इन दो नंबर से कुछ कॉमन लेना था आपको, क्या कॉमन है यहाँ पर? Three by five, three by five बाहर ले लीजिए, three by five common, bracket लगाइए, ब्रैकेट में क्या बचेगा? थ्री बाई फाइव चला गया तो इसके साथ जो ये मल्टीप्लाई हो रहा था नंबर ये भी गया, क्या बचा? माइनस टू बाई थ्री। यहाँ पर आपने लिखा माइनस टू बाई थ्री, ये गया, आगे माइनस का साइन बचता है क्योंकि यहाँ से सिर्फ थ्री बाई फाइव गया है, ये माइनस रह गया, सो माइनस और थ्री बाई फाइव चला गया, उसके साथ मल्टीप्लीकेशन भी चला गया क्योंकि one by six multiply three by five के साथ हो रहा था, अगर वो नहीं है तो फिर ये पूरे ही जो ऑपरेशन है वो भी चला गया, क्या बचा? सिर्फ वन बाई सिक्स बचा, so minus one by six bracket में, okay, plus five by two last में एज इट इज लिखेंगे आप। और ये कॉमन आपने कैसे लिया? ये लिया है आपने डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी से, तो यहाँ लिखेंगे बाय डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी या फिर बाय डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ या फिर बाय डिस्ट्रीब्यूटिविटी प्रॉपर्टी।
ओके, हम्म, अब यहाँ पर ब्रैकेट सॉल्व करेंगे क्योंकि बोर्ड मास का ध्यान रखना है हमेशा ऐसे क्वेश्चन करने में। बोर्ड मास कहता है पहले ब्रैकेट सॉल्व करिए, ऑफ का तो इतना यूज नहीं है, फिर division, multiplication, addition and last में सब्ट्रैक्शन। तो चलिए थ्री बाई फाइव ब्रैकेट में है minus two by three minus one by six, इनमें से हमें एलसीएम लेना पड़ेगा थ्री और सिक्स का, क्योंकि फ्रैक्शन को आप तभी ऐड कर सकते हैं जब डिनोमिनेटर सेम हो। थ्री और सिक्स का एलसीएम सिक्स हो जाएगा। अब माइनस टू के नीचे थ्री था, आपने कॉमन एलसीएम ले लिया सिक्स। थ्री को सिक्स बनाने के लिए आपने टू से मल्टीप्लाई किया होगा, ऊपर भी टू से मल्टीप्लाई करिए। जब ये टू से मल्टीप्लाई होगा तो कितना हो जाएगा, minus two into two minus four. यहाँ पर इसके नीचे सिक्स था, अभी भी सिक्स ही है, मतलब आपने चेंज नहीं किया, तो ऊपर भी आप चेंज नहीं करेंगे, तो ऊपर भी माइनस वन ही रहेगा, plus five by two last में एज इट इज है। नेक्स्ट है, अब ब्रैकेट को सॉल्व करिए, three by five minus four minus one minus five by six हो जाएगा, प्लस फाइव बाई टू। अब आप जानते हैं जब ब्रैकेट के और नंबर के बीच में कोई साइन ना हो तो मल्टीप्लीकेशन का साइन होता है, मतलब थ्री बाई फाइव मल्टीप्लाई हो रहा है माइनस फाइव बाई सिक्स से, लास्ट में plus five by two as it is है। पहले इन्हें मल्टीप्लाई कर दीजिए, फाइव से five cancel, three to jar six, कितना बचा यहाँ पर minus one by two and plus five by two. Denominator same है, एलसीएम वगैरह की ज़रूरत ही नहीं है हमें। क्या आंसर आएगा, टू एंड फाइव प्लस के है माइनस के फोर है, आंसर हो जाए माइनस के वन है तो आंसर हो जाएगा प्लस के four. Two two jar four, that means answer जो है आपका वो टू है। एक बार फिर से बता देते हैं, जब आपने ये क्वेश्चन लिखा उसने कहा है प्रॉपर्टी यूज़ करनी ज़रूरी है, जो नंबर मल्टीप्लाई हो रहे हैं उनको एक ग्रुप आप लेके चलिए क्योंकि वो मल्टीप्लाई होके एक ही हो जाना है। ये, ये और ये तीन नंबर्स हैं यहाँ पर, इन दोनों में हमें थ्री बाई फाइव कॉमन दिख रहा है और कॉमन वाली प्रॉपर्टी हमारी डिस्ट्रीब्यूटिव होती है, मतलब एक प्रॉपर्टी हम इसमें लगा सकते हैं। तो आप क्या करेंगे, अब इनको साथ लेके आएंगे, इसको आगे ले आइए, इसको पीछे ले जाइए। आप अगर चाहे तो ये भी कर सकते हैं, इसको पीछे और इसको आगे ले जा सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इसको हम बोलते हैं रीग्रुपिंग, कि हमने ग्रुप चेंज कर दिया, इसको पीछे कर दिया, इसको आगे। जब ये आगे आया तो इसमें और इसमें थ्री बाई फाइव कॉमन आया, आपने बाहर थ्री बाई फाइव लिख लिया। अब इन दोनों में जो नंबर बचेंगे उनको आप ब्रैकेट में रखेंगे। थ्री बाई फाइव गया तो माइनस टू बाई थ्री बचा, थ्री बाई फाइव गया तो माइनस वन बाई सिक्स बचा। उसके बाद आपने ब्रैकेट को सॉल्व किया, सिक्स एलसीएम आया, थ्री था so minus four minus one minus five by six हो गया। Three by five minus five by six से मल्टीप्लाई होगा पहले बोर्ड मास में, एम ए एस मास, तो मल्टीप्लीकेशन पहले आता है। आपने जब मल्टीप्लाई किया फाइव से फाइव कैंसिल, थ्री टू ज़ार सिक्स, ये बचा माइनस वन बाई टू, ये लास्ट में फाइव बाई टू तो स्टार्टिंग से वैसा ही चल रहा है, फाइव बाई टू, तो डिनोमिनेटर टू ही रहेगा क्योंकि सेम है, minus minus one plus five plus के फोर हो जाएगा, आंसर इज टू। चलिए इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। सेकेंड पार्ट है इसका, Second part, two by five into minus three by seven minus one by six into three by two plus one by fourteen into two by five. Okay, जैसा मैंने कहा जो नंबर मल्टीप्लाई हो रहे हैं उनको एक यूनिट लेके चलिए। अब यहाँ पे थ्री यूनिट्स है, एक ये है, एक ये है, एक ये है। प्रॉपर्टी लगानी ज़रूरी है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी हम लोग लगा देंगे। देखिए कहाँ पर कॉमन है number, two by five minus three by seven, one by six, three by two, one by fourteen, one by fourteen ही है ना, one by fourteen, two by five. तो यहाँ पर और लास्ट वाले में टू बाई फाइव कॉमन है, इनको एक साथ लेके आते हैं, कॉमन ले लेंगे तो हमारी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लग जाएगी। क्वेश्चन में उसने कहा है कि प्रॉपर्टी लगाना ज़रूरी है, तो आप क्या करेंगे, इसको पीछे ले जाइए पूरे नंबर को और इसको आगे ले जाइए। ध्यान रखिएगा जब one by six three by two पीछे जाएगा तो माइनस के साइन के साथ ही जाएगा, ये बिल्कुल एज it is last में और ये आगे शिफ्ट हो जाता है। और इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम बोलते हैं रीग्रुपिंग करना। तो आप लिखेंगे by regrouping, first number as it is two by five into minus three by seven, ये आगे आ गया प्लस के one by fourteen into two by five और लास्ट में क्या है minus one by six into three by two. अब इन दो नंबर्स में क्या कॉमन है, टू बाई फाइव कॉमन है, तो टू बाई फाइव आगे ब्रैकेट के बाहर आ जाएगा, ब्रैकेट लगेगा, ब्रैकेट में क्या बचेगा, टू बाई फाइव गया तो इसके साथ जो इंटू हो रहा था नंबर वो भी गया, क्या बचा माइनस के थ्री बाई सेवन। अब माइनस थ्री बाई सेवन को ब्रैकेट में रखने की जरूरत नहीं है, एक ब्रैकेट है ही बाहर, तो minus three by seven plus two by five तो बाहर चला गया, यहाँ पर क्या बचेगा one by fourteen, so plus one by fourteen और पीछे क्या है माइनस के one by six into three by two. अभी एज it is लेके चलते हैं, बाद में इन्हें मल्टीप्लाई कर देंगे। टू बाई फाइव, अब एलसीएम लीजिए, पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे हम लोग। सेवन और फोर्टीन, क्या एलसीएम होगा, फोर्टीन होगा क्योंकि दोनों की टेबल में फोर्टीन आ जाता है। सेवन टू ज़ार फोर्टीन होते हैं, मतलब सेवन को आपने फोर्टीन बनाने के लिए टू से मल्टीप्लाई किया तो ऊपर भी टू से करिए। थ्री टू ज़ार सिक्स मतलब माइनस के सिक्स, ये फोर्टीन है, फोर्टीन ही रहा तो ये प्लस के वन ही रहेगा, minus one by six into three by two. Okay, अब ब्रैकेट सॉल्व करिए, two by five minus six plus one, minus के फाइव हो जाएंगे, into minus five upon fourteen minus one by six into three by two. अच्छा, एक इसमें ये रह गया, यहाँ पर जब आपने कॉमन लेते हैं तो ब्रैकेट में लिख दीजिए बाय डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। ओके, अब पहले मल्टी अब मल्टीप्लाई करना शुरू करते हैं दोनों ही नंबर्स को, इन दोनों को अलग से और इन दोनों को अलग से। Obviously two by five, five by fourteen को करेंगे, फाइव से five cancel, two seven jar fourteen, कितना बचा, ऊपर कुछ नहीं बचा मतलब वन, माइनस का साइन है लेकिन माइनस वन अपॉन में सेवन, नीचे सेवन रह गया। यहाँ पर थ्री टू ज़ार सिक्स और कुछ कैंसिल नहीं हो रहा, नहीं, माइनस वन upon two two jar four, minus one by seven minus one by four. LCM ले लीजिए, ऐड अगर करना है आपको इन्हें सॉल्व। सेवन और फोर का LCM, seven one jar seven, seven to jar fourteen, इसकी टेबल में नहीं आता, सेवन थ्री ज़ार ट्वेंटी वन नहीं आता, सेवन फोर ज़ार ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट दोनों की टेबल में आता है तो ट्वेंटी एट एलसीएम हो जाएगा। अब सेवन फोर ज़ार ट्वेंटी एट होते हैं, आपने सेवन और फोर दोनों डिनोमिनेटर को ट्वेंटी एट कॉमन डिनोमिनेटर रख दिया है। सेवन को ट्वेंटी एट बनाने के लिए फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ा होगा, तो आप ऊपर भी फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब माइनस वन इंटू फोर कितना हो जाएगा, माइनस के फोर। यहाँ पर फोर था, फोर को ट्वेंटी एट बनाने के लिए सेवन से किया होगा, तो आप यहाँ पर भी सेवन से करेंगे। ये सारा काम रफली माइंड में करना है। तो seven into minus one is minus seven, ये माइनस का जो साइन है बीच में ये वन के साथ ही माना जाता है यहाँ पर। अब माइनस सेवन और माइनस फोर, माइनस इलेवन हो जाएगा, so minus eleven by twenty eight ये आपका आंसर है। फर्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसका, क्योंकि ऐसी कैलकुलेशन फिर किसी क्वेश्चन में है नहीं, जनरल क्वेश्चन है बाकी सारे। क्या करना है आपको, पहले कॉमन ढूंढना है, जितने भी नंबर प्लस माइनस हो रहे हैं कॉमन इन दोनों में है, इसको आगे इसको पीछे ले जाके रीग्रुपिंग करनी है। इनमें से एक कॉमन लेना है, जो बच गया वो लिख देना है, फिर इनको सॉल्व करना है, जो आंसर आए मल्टीप्लाई कर देना है, this is minus. उसके बाद दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करके जो आंसर है प्लस माइनस कर दीजिए। एक बार प्रॉपर्टी यूज करनी जरूरी है बस। चलिए अब आगे आते हैं। Next question is write additive inverse of each of the following. इनका एडिटिव इनवर्स लिखिए। एडिटिव इनवर्स में मैंने बताया था सिर्फ साइन चेंज होता है, तो आप लिखेंगे, क्वेश्चन है आपका टू बाई एट, आप लिखेंगे number two by eight additive inverse equals to minus two by eight, simple, ये इसका आंसर है। नेक्स्ट है माइनस फाइव बाई नाइन, आप लिखेंगे number equals to minus five by nine, additive inverse equals to five by nine. Sign change करते जाइए। अच्छा ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। थर्ड है minus six by minus five. अब इस नंबर में न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में माइनस ऑलरेडी है, तो पहले क्या करेंगे आप माइनस से माइनस कैंसिल करके नंबर को बना लीजिए नॉर्मल। तो आप लिखेंगे नंबर है हमारा सिक्स बाई फाइव, क्योंकि दो माइनस थे नंबर में, दोनों कैंसिल हो गए, तो इसका एडिटिव इनवर्स क्या होगा, एक माइनस आ जाएगा, minus six by five. Okay next two by minus nine, denominator में माइनस दिया हुआ है तो हम जानते हैं नीचे अगर माइनस हो तो वो ऊपर ही माना जाता है, तो आप लिखेंगे नंबर है हमारा माइनस टू बाई नाइन। आप जब भी लिखे न्यूमरेटर में ही लिखे नेगेटिव, तो एडिटिव इनवर्स हमारा हो जाएगा टू बाई नाइन। इसमें आप गलती क्या करते हैं, आप सोचते हैं कि टू बाई माइनस नाइन है, ये माइनस तो डिनोमिनेटर में है, तो अब हम एक माइनस लगा देते हैं, फिर आप minus two by minus nine कर देते हैं, जो आंसर गलत होगा आपका। ओके, तो इसमें आपको क्या करना है, जब नेगेटिव डिनोमिनेटर में दिया उसको न्यूमरेटर में लिखिए जब आप नंबर लिखेंगे, एंड उसके बाद देखिए कि नेगेटिव अगर ऊपर है तो साइन ऑब्वियसली एडिटिव इनवर्स में पॉजिटिव का आएगा। नेक्स्ट है nine by nineteen by minus six, आप लिखेंगे नंबर है हमारा minus nineteen by six, negative number denominator में नहीं लिखते हैं हम लोग, तो एडिटिव इनवर्स हो जाएगा हमारा नाइनटीन बाई सिक्स। क्लियर है?
चलिए आगे है, वेरीफाई करिए minus x of x equals to x होता है। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, कुछ करना ही नहीं है इसमें आपको। थर्ड क्वेश्चन, ये तो हम जानते हैं दो माइनस मिलके माइनस माइनस पॉजिटिव बनते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका x equals to eleven by fifteen. आपको क्या करना है, माइनस एक्स लिखिए पहले, माइनस एक्स कितना हो जाएगा, माइनस इलेवन बाई फिफ्टीन। आपको प्रूव करना है माइनस ऑफ माइनस एक्स, तो आप यहाँ लिखेंगे माइनस ऑफ माइनस एक्स, मतलब कि minus of minus eleven by fifteen कितना हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, प्लस के इलेवन बाई फिफ्टीन। ये देखिए इलेवन प्लस के इलेवन बाई फिफ्टीन क्या था हमारा, एक्स ही था, मतलब ये एक्स ही आ गया हमारा फिर से, हेंस प्रूव्ड। सेकेंड में आप लिखेंगे एक्स है हमारा second part, x equals to minus thirteen by seventeen. आप पहले माइनस एक्स क्या हो जाएगा, एक्स अगर माइनस थर्टीन बाई सेवनटीन है, माइनस एक्स हो जाएगा thirteen by seventeen, sign change हो जाता है नेगेटिव करते ही। अब आपको क्या प्रूव करना है, आपको निकालना है माइनस ऑफ माइनस एक्स, तो आप लिखेंगे माइनस ऑफ माइनस एक्स किसके बराबर होगा, minus of minus thirteen, minus of thirteen by seventeen, क्योंकि माइनस एक्स हमारा थर्टीन बाई सेवनटीन था, थर्टीन बाई सेवनटीन ये क्या हो जाएगा, माइनस के थर्टीन बाई सेवनटीन हो जाएगा। माइनस के थर्टीन बाई सेवनटीन क्या था, एक्स ही था हमारा, तो ये तो एक्स हो गया, तो यानी कि minus of minus x, x ही हो गया, hence proved. Okay, third question है माइनस थर्टीन बाई, इसमें भी सेम I think हो गए हैं, दो ही क्वेश्चन है, दो ही है। चलिए आगे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है find the multiplicative inverse of the following. Multiplicative inverse में क्या होता है, नंबर उल्टा हो जाता है, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर न्यूमरेटर बन जाता है। साइन चेंज नहीं करना, ये ध्यान रखना। साइन चेंज होता है एडिटिव इनवर्स में। अगर आपको मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स या फिर रेसिप्रोकल पूछा जाए तो सिर्फ नंबर उल्टा होगा, साइन वही रहेगा। तो आप लिखेंगे नंबर है हमारा माइनस थर्टीन और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हमारा हो जाएगा माइनस के वन बाई थर्टीन। मैंने आपको बताया था जब नंबर में डिनोमिनेटर में कुछ ना हो हम नीचे वन मान के चलते हैं, और जब आप इसको उल्टा करेंगे वन ऊपर चला जाएगा, थर्टीन नीचे आ जाएगा, लेकिन नेगेटिव साइन को नीचे लाना अवॉइड करिए, नेगेटिव को ऊपर ही रखिए। सो माइनस वन बाई थर्टीन इसका एडिटिव इनवर्स है, सॉरी मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है। नेक्स्ट है नंबर है हमारा माइनस के thirteen by nineteen, multiplicative inverse हो जाएगा minus nineteen by thirteen. Number है one by five, multiplicative inverse हो जाएगा फाइव बाई वन यानी कि फाइव। अपॉन में वन हम लोग नहीं लिखते हैं, डिनोमिनेटर में अगर वन आ रहा है वो बाय डिफॉल्ट माना ही जाता है। अगर कोई नंबर मैं लिखती हूँ सेवन तो इसके नीचे वन बाय डिफॉल्ट है ही। Okay, next next is minus one into minus two by five. देखिए पहले तो इसी को ही सॉल्व करना पड़ेगा क्योंकि दो नंबर मल्टीप्लीकेशन में दिए हुए हैं, तब हमारा फाइनल नंबर बनेगा। वन से जब आप किसी को मल्टीप्लाई करते हैं नंबर वही रहेगा, लेकिन माइनस और माइनस, माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे मल्टीप्लीकेशन में, आप जानते हैं, तो नंबर हमारा टू बाई फाइव होगा, तो इसका मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स फाइव बाई टू होगा।
Next is minus one, multiplicative inverse हो जाएगा माइनस वन, अप इसके नीचे वन है, उल्टा होगा तो वन ऊपर जाएगा, ये वन नीचे आएगा, माइनस वन अपॉन वन मतलब माइनस वन ही रहेगा। तो कहने का मतलब है माइनस वन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स भी माइनस वन ही होता है। दो ऐसे नंबर है, यहाँ से आपका एक क्वेश्चन कई बार वन मार्क में आ जाता है कि कौन से वो दो नंबर है जिनका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स वो खुद ही होते हैं। तो एक नंबर है वन, वन का अगर आप उल्टा करोगे तो one by one, one by one ही रहेगा, और एक है माइनस वन। तो ये दो नंबर ऐसे हैं जिनका वन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स वन ही है और माइनस वन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स माइनस वन ही है। अगला क्वेश्चन है नेम द प्रॉपर्टी. प्रॉपर्टी का नाम बताइए कि किस प्रॉपर्टी से ऐसा हुआ है, आ, कौन सी प्रॉपर्टी यूज हुई है मल्टीप्लिकेशन में। यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है minus four by five into one बराबर होता है one into minus four by five, और दोनों के answer minus four by five ही आते हैं। कहने का मतलब है क्वेश्चन ने क्या किया, पहले minus four by five into one किया, फिर वन को आगे लेके इसको पीछे लेके गया। तो उसने क्या किया, यहाँ पर ऑर्डर चेंज किया है। और मैंने क्या बताया था, जब ऑर्डर चेंज होता है इस प्रॉपर्टी को हम कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी बोलते हैं। तो इसका आंसर आप लिखेंगे, इसमें जो प्रॉपर्टी यूज हुई है वो हुई है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। अब कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी भी दो में होती है, एडिशन में भी होती है और मल्टीप्लीकेशन में भी। ये मल्टीप्लीकेशन की है, ऑफ मल्टीप्लीकेशन, ये इसका आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है minus thirteen by seventeen into minus two by seven equals to minus two by seven into minus thirteen by seventeen. इसमें भी सेम वही है, ऑर्डर चेंज हुआ है आपका, माइनस टू बाई सेवन पहले आ गया, माइनस थर्टीन बाई सेवनटीन बाद में चला गया। तो इसमें भी commutative property of multiplication, commutative T A T I V E property of multiplication. चलिए आगे आते हैं। Next is minus nineteen by twenty nine into twenty nine by minus nineteen. यहाँ पे आपने क्या किया, नंबर को उसके मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दिया। नंबर को जब उसके मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स से आप मल्टीप्लाई करते हैं, टू बाई नाइन को मल्टीप्लाई करेंगे नाइन बाई टू से, तो कैंसिल होकर आंसर वन ही आ जाएगा। तो इसको हम बोलते हैं multiplicative inverse property, multiplicative inverse property. Okay, चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। Multiply six by thirteen by the reciprocal of minus seven by sixteen. Question ध्यान से देखना है, सिक्स बाई थर्टीन को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, सिक्स बाई थर्टीन को मल्टीप्लाई करते हैं किससे, इससे नहीं, इसके रेसिप्रोकल से। तो पहले तो आप लिखेंगे इसका रेसिप्रोकल क्या होगा, आंसर आप यहां से शुरू करेंगे, आंसर सिक्स, रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल क्या बताया था मैंने, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ही रेसिप्रोकल होता है।
of minus seven by sixteen कितना हो जाएगा? Minus sixteen upon seven. Okay, अब मल्टीप्लाई करिए, so minus six by thirteen को हम मल्टीप्लाई करेंगे माइनस सिक्सटीन बाई सेवन से, कुछ कैंसिल तो हो नहीं रहा है, आंसर हो जाएगा sixteen six are ninety six minus के ninety six upon thirteen seven are ninety one. यही आपका आंसर है, minus ninety six upon ninety one. Clear है? Next, tell what property allow you to compute one by three into six into minus into four by three equals to one by three into six into four by three. ये जो ग्रुपिंग होती है कि पहले आप इनको मल्टीप्लाई करके इससे कर लीजिए, पहले इनको मल्टीप्लाई करके लास्ट नंबर से कर लीजिए, ये कौन सी प्रॉपर्टी है? ये होती है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, एसोसिएटिव लॉ या फिर एसोसिएटिविटी, आप जो भी लिखना चाहे। तो यहाँ पर आप लिखिए कि उसने प्रॉपर्टी बोला है तो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी ही लिख देते हैं, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। अब ये भी मल्टीप्लीकेशन में भी होती है और एडिशन में भी होती है, तो आप लिखेंगे एसोसिएटिव प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लीकेशन में ऐसा होता है कि आप ग्रुपिंग पहले दो की करिए, लास्ट के दो की करिए, आंसर सेम ही आता है। Three into four into five, पहले थ्री इंटू फोर करके फिर फाइव से कर लीजिए, या फिर पहले फोर इंटू फाइव करके फिर थ्री से कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है आपका, is eight by nine the multiplicative inverse of minus minus one whole one by eight by why not. तो पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं, कितना होगा, minus one one by eight, eight one jar eight, eight plus one nine, यानी कि हो जाएगा minus nine by eight. Eight by nine का मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स क्या होता है, आप लिखेंगे multiplicative inverse of eight by nine होता है nine by eight. Nine by eight है हमारा, लेकिन माइनस साइन आ गया, और हम जानते हैं मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स में सिर्फ नंबर उल्टे होते हैं, साइन चेंज नहीं होता, साइन चेंज एडिटिव इनवर्स में होता है। So answer will be no, नहीं है ये इसका multiplicative inverse because of negative sign. समझ गए आप, ये नंबर एट बाई नाइन है, इसका मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स नाइन बाई एट होना चाहिए। जब हमने इसको सॉल्व किया तो ये आया minus nine by eight, that is why minus nine by eight is not multiplicative inverse of eight by nine. So the answer is no, simple. Next, is zero point three is multiplicative inverse of this. अब ये दोनों ही प्रॉब्लमेटिक से हैं, ये डेसिमल में है, ये मिक्स्ड में है, दोनों को पहले फ्रैक्शन में, नॉर्मल फ्रैक्शन में चेंज कर लेते हैं। 0.3 डेसिमल हटाइए, थ्री अपॉन टेन हो जाएगा, डेसिमल के बाद क्योंकि एक नंबर है, लास्ट में वन के पीछे एक जीरो आ जाएगी। सो ये थ्री बाई टेन है, whole three one by three, three three jar nine, nine plus one ten, ten by three. तो आप लिखेंगे थ्री बाई टेन का मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स टेन बाई थ्री ही होता है। So ten by three is multiplicative inverse of of three by ten. So the answer is yes. हाँ, 0.3 इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है। Next, right, the rational number that does not have a reciprocal. एक रैशनल नंबर ऐसा भी है जिसका कोई ऑपोजिट नहीं होता, एंड that is zero. क्यों? क्योंकि जीरो, चलिए लिखा हुआ है आपने जीरो अपॉन वन, इसको मान लिया। अब आप कहेंगे हम इसका रेसिप्रोकल करने में वन अपॉन जीरो कर देंगे। एक चीज हमेशा ध्यान रखिएगा, जीरो न्यूमरेटर में आ सकती है, डिनोमिनेटर में कभी आप जीरो रख ही नहीं सकते। किसी नंबर को आप जीरो से डिवाइड नहीं कर सकते क्योंकि ये नॉट डिफाइंड है, अभी तक मैथमेटिशियन इसकी वैल्यू नहीं निकाल पाए हैं। अब मान लीजिए दो बच्चे हैं, मैंने कहा वन को डिवाइड करो जीरो से, एक बच्चे ने कहा जीरो फाइव ज़ार जीरो वन बचा, जीरो सेवन ज़ार जीरो फिर से वन। आप इसको कहाँ तक सॉल्व करेंगे? जीरो, अ, टू ज़ार जीरो वन, ये चलता ही जाएगा। दूसरा बच्चा डिफरेंट तरीके से करेगा, वो कहेगा zero one jar zero one, zero two jar zero one. तो इसका कोई स्पेसिफिक आंसर नहीं है, मतलब किसी भी नंबर को आप जीरो से मल्टीप्लाई डिवाइड नहीं कर सकते। इसका मतलब डिनोमिनेटर में कभी भी जीरो नहीं आता है, ये चीज़ आप हमेशा ध्यान रखिएगा rational numbers में। Rational number P by Q की फॉर्म में होता है, जहां पर क्यू कुछ भी हो सकता है एक्सेप्ट जीरो, क्यू जीरो नहीं होना चाहिए। तो जीरो वो नंबर है जिसका रेसिप्रोकल नहीं होता, क्योंकि जीरो कभी डिनोमिनेटर में नहीं जाती, और रेसिप्रोकल में तो कोई भी नंबर का आप करते हो वो डिनोमिनेटर में ही जाता है, वन ऊपर आ जाता है। Okay, next, the rational number that are equal to their reciprocals, ये हमने अभी किए हैं। जो नंबर खुद के रेसिप्रोकल के ही बराबर है, वन और माइनस वन, वन का उल्टा भी वन होता है और माइनस वन का भी माइनस वन होता है। The rational number that is equals to its negative, number खुद के नेगेटिव के इक्वल है। ऐसा अगर आप जनरल नंबर्स में देखेंगे फाइव, फाइव कभी भी माइनस फाइव के बराबर नहीं हो सकता, वन माइनस वन के इक्वल नहीं हो सकता, लेकिन जीरो, जीरो वो नंबर है जो खुद के एडिटिव इनवर्स के इक्वल है, खुद के नेगेटिव के, क्योंकि जीरो लिखिए, प्लस की जीरो लिखिए, माइनस की जीरो लिखिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। जीरो एक्चुअली प्लस माइनस होती नहीं है, जीरो मतलब जीरो, जीरो मतलब कुछ नहीं, ना वो पॉजिटिव है ना नेगेटिव है। तो जीरो वो नंबर है जो खुद के नेगेटिव के बराबर होती है, और जीरो वो नंबर है जिसका कोई रेसिप्रोकल नहीं होता। वन और माइनस वन खुद के रेसिप्रोकल्स के इक्वल होते हैं। ये तीन क्वेश्चन आप ध्यान रखिएगा, वन मार्क में अक्सर ये पूछ लिए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट है last question, fill in the blanks. Zero has dash reciprocal, zero के कितने रेसिप्रोकल होते हैं? कोई भी नहीं होता, तो जीरो हैज नो रेसिप्रोकल या फिर zero reciprocal. Next, the number dash and dash are their own reciprocal, one and minus one खुद के रेसिप्रोकल होते हैं। The reciprocal of minus five, minus five का reciprocal minus one by five हो जाएगा, वन बाई माइनस फाइव नहीं, क्योंकि नेगेटिव डिनोमिनेटर में नहीं होता है।
Reciprocal of one by x, one by x का रेसिप्रोकल एक्स हो जाएगा क्योंकि एक्स बाई वन हो जाएगा इसका उल्टा, और अपॉन में वन का हम लिखते नहीं है डिनोमिनेटर में। The product of two rational number is always, दो रैशनल नंबर को जब आप मल्टीप्लाई करते हो तो आंसर भी हमेशा एक रैशनल नंबर ही आता है, फ्रैक्शन वाला नंबर ही आएगा ना। अगर फ्रैक्शन के नंबर को या जनरल नंबर को आप मल्टीप्लाई कर रहे हो तो answer is always a rational number. The reciprocal of positive rational number, positive का रेसिप्रोकल, पॉजिटिव का उल्टा भी पॉजिटिव ही होता है क्योंकि रेसिप्रोकल में साइन नहीं बदलते, साइन चेंज होते हैं एडिटिव इनवर्स में। तो पॉजिटिव का, अ, पॉजिटिव का रेसिप्रोकल मतलब additive, uh, sorry multiplicative inverse positive ही होता है। ओके, तो ये थे आपके फिल इन द ब्लैंक्स, ये थी आपकी एक्सरसाइज। होपफुली सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा। अगर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की इसमें मैं बात करूं, सबसे पहले तो वन मार्क में यहाँ से इनसे एक क्वेश्चन जरूर पूछा जा सकता है, स्पेशली ये तीन क्वेश्चन। उसके बाद पहले दो क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन थ्री मार्क में आ सकता है आपका। आपको किसी नंबर का एडिटिव इनवर्स, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स लिखने को आ सकता है वन मार्क में, और आइडेंटिटी आपसे पूछ सकते हैं वन मार्क में। बस, मतलब पहला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मार्क्स भी ज़्यादा है, बाकी इसमें से वन मार्क का कोई भी एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है। And that's all students, hopefully exercise आपको समझ में आ गई होगी। Thank you so much for watching.